सल्मान खान की बहन अर्पिता के घर में करीब सवा 3 लाग की चोरी हो गई है अर्पिता अपने पती आयूश के साथ बांदरा के पैसिफिक अपार्टमेंट में रहती है अर्पिता की तरफ से खार पुलिस थाने में चोरी की शिकायत दर्ज कराई गई थी पुलिस के मुताबिक जब फ्लैट में चोरी हुई तब अर्पिता और उनके पती हॉलिडे पर गई हुए थे चोरी का पता तब चला जब वे 21 अगस्त को घर वापस लोटे पुलिस ने इस मामले में अर्पिता की नौकरानी को हिरासत में लिया है पुलिस ने अर्पिता के ड्राइवर और पडोसियों के नौकरों से पूछता आज के बाद नाला सोपारा से उनकी नौकरानी को हिरासत में लिया है नोकरानी अफसा उनके घर में ही रहती थी परिवार के मुताबिक उन्हें अपने नोकर पर चोरी का शक है जो 30 जुलाई से ही घर से गायब है पुलिस ने नोकर पर भारतिय दंड सहीता की धारा 381 के तहट मामला दर्ज किया है पुलिस ने ये भी कहा कि ये चोरी रविवार से पहले हुई पुलिस ने बताया कि घर से सवा 2 लाख रुपे की नकती के अलावा एक 10 ग्राम सोने का सिक्का और डिजाइनर कपटे भी चोरी हो गए है आपको बता दें कि अर्पिता ने नवंबर 2014 में हिमाचल प्रदेश के आयुष शर्मा से शादी की थी अर्पिता ने मार्च में एक बेटे को जन दिया बेटे का नाम आहिल रखा गया है